JKSSB class four recruitment Jammu Kashmir की सबसे बड़ी रिक्रूटमेंट ड्राइव, जिसमें तीन लाख से ज़्यादा कैंडिडेट्स ने पार्टिसिपेट किया था। जेकेएसएसबी के क्लास फोर्थ का रिजल्ट जो है वो आ चुका है। कल ही thestraightline पर JKSSB के चेयरमैन खालिद जहांगीर से हमारी जब बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि जल्द ही क्लास फोर्थ का रिजल्ट आ जाएगा। पंद्रह मिनट भी लग सकते हैं, एक घंटा भी लग सकता है और पंद्रह दिन भी लग सकते हैं। आज के दिन जेकेएसएसबी ने फाइनली जो है अनाउंस कर दिया है टेंटेटिव मेरिट और रिजल्ट जो है कैंडिडेट्स का written test examination class fourth की पोस्ट के लिए। आ, आपको याद होगा कि चार जून 2020 को जो है वो नोटिफ नोटिफाई किया गया था कि जल्द ही जो है क्लास फोर्थ की रिक्रूटमेंट की जाएगी। उसके बाद फरवरी ट्वेंटी एट तक जो है वो रिटन एग्जामिनेशंस कंडक्ट किए गए और मई सेकेंड तक जो है लास्ट डेट एक्सटेंड की गई ताकि लोग अपनी प्रेफरेंसेस भर सकें कि वो किस डिस्ट्रिक्ट में, किस डिवीजन में किस प्रेफर करेंगे कि वहाँ पर वो जाकर नौकरी करें। तो अब जो नोटिफाई किया गया है इसमें साफ तौर पर कह दिया गया है कि जो टेंटेटिव मेरिट है कैंडिडेट्स का यूटी डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट कैडर पोस्ट के लिए वो प्रिपेयर कर दिया गया है। आप अभी JKSSB की वेबसाइट पर अगर जाएंगे तो वहां पर रिजल्ट के लिए सेपरेट कॉर्नर में, लेफ्ट साइड पर कॉर्नर में लिंक जो है वो दिया गया है, वहां पर जाकर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। टेंटेटिव मेरिट जो है प्रिपेयर किया गया है एज पर दी इन्फॉर्मेशन जो कैंडिडेट्स ने फर्निश की थी जिस टाइम पर वो ऑनलाइन एप्लीकेशन भर रहे थे, यानी कि एप्लीकेशन भरते टाइम ही जो इन्फॉर्मेशन मांगी गई थी, यानी कि जो क्राइटेरिया सेट किए गए थे कि आप किस डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं, किस डिवीजन के रहने वाले हैं, आपके घर में क्या कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है या नहीं है, कोई विडो तो नहीं है, वो सारी इन्फॉर्मेशन जिनके एक्स्ट्रा मार्क्स भी मिलने थे वो मेंशन किया गया है कि जो केवल टेंटेटिव मेरिट और रिजल्ट शीट में आपका नाम आने से ये मतलब नहीं है कि आपको शॉर्टलिस्ट कर दिया जाएगा। अभी शॉर्टलिस्टिंग का काम होगा, लेकिन फिलहाल खाली रिजल्ट निकाला गया है ऑफिशियल तौर पर। JKSSB जो है वो जल्द ही शॉर्टलिस्टिंग भी करेगा कैंडिडेट्स की मेरिट के अकॉर्डिंगली और साथ ही में जो रूल्स नोटिफाई किए गए हैं सरकार के द्वारा उसके अकॉर्डिंगली। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और उसके साथ साथ में फिर कैडर जो है वो एलोकेट किए जाएंगे, डिपार्टमेंट्स एलोकेट किए जाएंगे जो जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स होंगे उनको। और ये भी कहा गया है कि कोई भी कैंडिडेट जिसे अगर कोई रिप्रेजेंटेशन देनी है, जो पोजीशन उसको असाइन की गई है टेंटेटिव मेरिट लिस्ट में या रिजल्ट शीट में, तो वो एक हफ्ते के अंदर अंदर JKSSB की जो ऑफिशियल ईमेल है JKSSB class four result at the rate Gmail dot com, इसमें J K S S B C L A S S और फोर जो है वो न्यूमेरिकल है, result at the rate Gmail dot com है, उस पर जाकर आप जो है ईमेल एक हफ्ते के अंदर अंदर कर सकते हैं अगर आपका जो नाम लिस्ट में आया है, जो रिजल्ट आपका बताया गया है उससे आप सेटिस्फाइड नहीं है। और ये कहा गया कि रूल्स के अकॉर्डिंगली जो है उस आपकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसको डिस्पोज ऑफ किया जाएगा। उसके बाद अगर कोई करेक्शंस करने की ज़रूरत पड़ती है तो वो भी जो है बोर्ड कर सकता है। लेकिन फाइनली ये कि तीन लाख से ज़्यादा लोग इंतज़ार कर रहे थे कि JKSSB का जो एग्ज़ाम का रिज़ल्ट है वो कब तक आएगा और बहुत सारी बातें भी होना शुरू हो गई थी कि एग्ज़ाम का रिज़ल्ट किस वजह से नहीं आ रहा, क्या कोई धांधली चल रही है। बहुत सारे इल्ज़ाम भी लगना शुरू हो गए थे। फिर ये कंपैरिजन ड्रॉ किया जा रहा था कि पीएम पैकेज के तहत जो लोगों को लगना था उनका रिज़ल्ट आ गया, क्लास फोर्थ का रिज़ल्ट अभी तक क्यों नहीं आया। तो बहुत ही जल्दी में मई सेकंड को जो है प्रेफरेंसेस भरने की डेट खत्म हुई और आज जो है JKSSB ने क्लास फोर्थ का रिजल्ट निकाल दिया है। आप अभी JKSSB की वेबसाइट के ऊपर जाकर रिजल्ट चेक कर सकते हैं, वो जो लिस्ट आई है वो चेक कर सकते हैं। लेकिन ये टेंटेटिव मेरिट लिस्ट है, मैं दोबारा बता दूं, इसमें आप अपना स्कोर तो चेक कर पाएंगे, लेकिन ये टेंटेटिव मेरिट लिस्ट है, तो ये ना समझे कि इस मेरिट लिस्ट के बेसिस पर जो है सिलेक्शन होगी। आगे शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट्स की की जाएगी, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। लेकिन अभी क्योंकि पेंडेमिक का समय है तो इसके चलते ये चीज़ें थोड़ी सी डिले भी हो सकती हैं। जितने भी लोग जिनका रिजल्ट अच्छा आया है उन सबको हमारी तरफ से कंग्रेचुलेशंस, और जिन लोगों का रिजल्ट अच्छा नहीं भी आया है, बहुत सारी रिक्रूटमेंट्स आगे भी होनी है। आप तैयारी करें, समय आपको मिला है, तैयारी करें, एग्जाम्स में पार्टिसिपेट करें और कोशिश जो है वो जारी रखें।